नमबर इंसिचूट के माद्यम से मैं आज आपको दो जात्तकों के बारे में जिनकी बहुत अच्छे से शादी हुई शादी अभी चार महीन ही हुए हैं लेकिन दिकते क्यूं आ गई मैं नाम के माद्यम से आपको समझाना चाओंगा बताना चाओंगा कि बच्चे का नाम है हिमाशू, बिठिया का नाम है विशाखा, इनके नामों के साथ ही देखी, इनकी डेटा बर्ट जो मिलाई गई 18.1995 के अंदर हुआ, और लड़की की जो डेटा बर्ट थे 31.1998 है, इनके अंदर देखीगा कि जो बहुत अच्छे दिकेश्चे हम लोग ट्राइवर और कनेक्टर मनाते हैं, तो 18 का 9 है और वहां पे 31 का 4 है, तो आज 4 और 9 के अंदर जो दोस्ती नहीं बनती है, नाम के अंदर भी आप देखिएगा, H5 से है, V6 से है, नाम के अंदर suitable आ रहा है, लेकिन जब पूरा नाम आता है, इनके जोड आते हैं, तो यहां दिक्कत आ गई दोस्तों, इसलिए आपको कहता हूं कि नेम निमरोलाजी डेटा पर्थ के साब से चार्ट मिला के करें, अच्छे तरीके से करें, लेकिन अब हमें समझना क्या है, कि हम इनकी जिंदगी में खुशियां कैसे ला सकते हैं, जब इनका हमने पूरा चार्ट बन क्योंकि 3-1-9 का कंब्धियशन उसके अंदर है, जो 3-9 के 3 हाड नमबर हैं, लड़के के अंदर जो हाड नमबर हैं, वो एक और नो है, ते 이제 हाडनेस ज़्यादा आ आई, लड़की के अंदर ए गो झाला है, ऐक दूसरे की बात समझने और सुनने को त्यार नहीं हैं दोस्तों इसी के लिए अब हमें क्या decision लेना चाहिए क्या इनको life को अच्छा बनाने के लिए बताना चाहिए कि क्या करें तो इसके अंदर दोस्तों में इनकी जो महादिशा निकालनी है इनका समय निकालना है उसके ओपर विचार करके इनको जिन्दगी के अंदर खुश्या लेनी है क्योंकि जब इनकी शादी हुई है तो शादी कहीं न कहीं से हम लोग हिंदोस्तान में है तो कहते हैं कि जोडियां उपर से बन के आती है इस जोडिय को स्रामत रखने के लिए हम लोग क्या remedy करें हम लोग इनको पांच की एक की remedy बताते हैं कि एक नमबर सूरे का है पांच नमबर जो हमारे पास है हम लोग इसको राजकुमार भी कहते हैं कि बहुत मीडियम का नमबर है बीच का नमबर है लोशोगिड का और राजकुमार कहते हैं सुन्दर होता है स्मार्ट होता है और भुद्ध के अंदर साथ जोड़ते हैं और भुद्ध के लिए इनको बहुत अच्छे तरीके से गनेश जी को पांच लड़ू और पीला कपड़ा पेनाएं तो इनके घर में खुशियां आएंगी सूरे को जल परवा करें दोनों इनके अंदर निमरता आ आएं और आपके साथ आपके मात इस लाइफ विड्ट नंबर इंसीचूट के मात्यम से आपको यूट्यूब के मात्यम से पढ़ाई करने को मिल रहा कि लेसन करिए आपके पास एक के स्टड़ी है इसको हल करके मुझे आंसर बताइए धन्यवाद दोस्तों स्वस्त रहें म स्वस्त रहें